hello friends, स्वागत करता हूं आपको एक नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है बताने वाला हूं आप दोस्तों किस तरीके से जो है किसी भी esim card को जो है आप physical sim card में जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। सारा कुछ आपको दोस्तों जी इस वीडियो में बताऊंगा। तो अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो जैसा कि फ्रेंड्स आपको जो है पता ही होगा कि अब जो है बहुत सारे फोन में जो है आपको esim देखने को मिल जाते हैं। यहाँ तक कि दोस्तों आपको जो है स्मार्ट वॉच में भी अब जो है esim देखने को मिल जा रहा है। तो मान लीजिए कि दोस्तों आपका जो है कोई एप्पल का फोन है जिसमें आपको जो है esim जो है सपोर्टेड मिलता है और वो फोन दोस्तों अगर आपका जो है खराब हो जाता है तो वहां पर तो दोस्तों जो है आप जो है उस esim card को जो है निकालकर दूसरे फोन में नहीं डाल सकते हैं। अगर दोस्तों वो आपका जो है physical sim रहता तो आप जो है आसानी से उस सिम कार्ड को जो है निकालकर दूसरे फोन में जो है डाल सकते थे। बट दोस्तों जो esim के साथ आप जो है ऐसा नहीं कर सकते हैं। इसी के कारण से दोस्तों जो है बहुत लोग को जो है ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है और साथ ही साथ दोस्तों बहुत लोग को जो है ये दिमाग में भी आता है कि अगर हम दोस्तों आगे चलकर जो है कोई सा भी जो है esim वाले जो है मोबाइल फोन खरीदते हैं तो क्या मैं उस esim card को जो है physical sim card में जो है कन्वर्ट कर पाऊंगा, या फिर दोस्तों जो है मेरा जब मोबाइल खराब हो जाएगा तो उसी के साथ साथ दोस्तों जो मेरा जो है नंबर भी चला जाएगा। यही कारण से दोस्तों बहुत लोग का जो है ये चीज जो है दिमाग में चलता भी होगा। तो चलिए दोस्तों आपको जो है बताते हैं कि अगर आप जो है esim को जो है physical sim में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दोस्तों क्या करना पड़ेगा। तो इसके लिए दोस्तों ये सिंपल सा प्रोसेस आपको जो है फॉलो करना पड़ता है, जो कि दोस्तों अगर आपके पास जो है जिस कंपनी का जो है esim है, Airtel, Jio या फिर दोस्तों जो वोडाफोन, अगर फ्रेंड्स इनमें से जो है अगर आपके पास जो है किसी भी कंपनी का जो है esim है तो आपको दोस्तों सिंपल सा जो है उस कंपनी के दोस्तों सिम कार्ड स्टोर पे आपको जो है पहुंच जाना है। और साथ ही साथ दोस्तों आप जिस आईडी से जो है उस esim card को जो है अप्रूव करवाए थे तो वही आईडी प्रूफ दोस्तों आपको जो है लेकर जाना है। और वहां पर आपको दोस्तों सिंपल सा बोलना है कि मुझे जो है इस esim card को जो है physical sim card में जो है कन्वर्ट करवाना है। तो वो दोस्तों जो है वहां से जो है आपको जो है फिजिकल में जो है कन्वर्ट कर देंगे और उसके बदले में आपको दोस्तों जो है ये फिजिकल जो है esim card जो है दे दिया जाता है। और आपके दोस्तों दिमाग में चलता होगा कि ये क्या जो है ऑनलाइन नहीं हो सकता है, तो मैं आपको दोस्तों बता दूं कि अगर आपको जो है physical sim card लेना है तो इसके लिए दोस्तों आपको जो है उस स्टोर पर जाना ही पड़ेगा और वहीं से आपको दोस्तों ये फिजिकल जो है सिम कार्ड जो है मिलेगा। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स आप इस वीडियो से जो है समझ गए होंगे कि आप जो है किस तरीके से जो है esim card को जो है physical sim card में जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।